नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंख खना हुमियोपेथि क्लीनिक के इस प्रोग्राम में स्वागत है आज साथियों लोग बात करेंगे मेडिकल टर्म में मरीजों द्वारा सबसे कॉमनली इस्तमाल करने वाले वर्ड के विशय में, शब्द के विशय में और वह है अलर्जी तमाम मरीज आते हैं डॉक्टर साथ अलर्जी हो गई ये अलर्जी हो गई, वो अलर्जी हो गई, ऐसे अलर्जी हो गई, वैसी हो गई, इस चीज से हो गई, उस चीज से हो गई, तमाम लेकिन अलर्जी वर्ड उसमें होता है तो आज हम लोग डिसकस करेंगे अलर्जी इसके विशे में और आपको बताएंगे कि कैसे आप इससे निप्टें, कैसे आप इसका निदान करें सबसे पहले साथियों जान लेते हैं, अलर्जी होती क्या है अलर्जी साथियों, आपका जो बॉडी होता है उसका एक defensive system होता है, immune system होता है कभी क्या वक्त आता है, कि आपका बोडी हाइपर-SENSITIVE हो जाता है, तो जब आपका external कोई इंफेक्शन आता है या वो इंफेक्शन नहीं भी होता है, कोई भी addressing होता है जो वास्तप में जिसको आपको अरजी नहीं cause करतीबीween चाहिए, Suppose कीजिए किसी को milk products allergy है तो जब आप से milk products का intake करा तो जो body का immune system है उसने जो antibodies बना रखे हैं उन्होंने उस पर attack कर दिया और इसको मरीज ने आके का milk allergy है तो जो body immune का hypersensitive response होता है allergen के विरूद में इसी से उत्पन condition को allergy कहते है इसमें सात्यों एक बहुत important बात होती है कि यहां जो है कभी बहुत जल्दी develop हो जाता है body में कभी या सालों में होता है कभी ये सालों में पूरा नहीं हो पाता है एक partial होता है उस इस्तिती में आपके शरीर में allergy moderate होती है और अगर ज्यादा response develop हो जाता है पूरी तरह तो इसको ज्यादा हो जाती है यह जो process होता है बीच का कि allergy develop होने के लिए जो antibodies generate हो रहे है उनको जो immune system जो release करता है उनको पूरा develop होने के बीच है जो process होता है उसको sanitization कहते हैं यहाँ एक for time taking process होता है बात कर लेते हैं साथियों इसके symptoms की allergy में साथियों जिस तरह की allergy वैसा symptom अगर आपके जो है वो nasal allergy है तो चीकों का symptom हा गया अगर आपके articularia है तो skin में आपके बल जा गए अगर आपके मच्छर के काटने से आपके allergy हो जाती तो उस तरह की लाली होगे मच्छर ने काटा और भारी घाओ बन गया भारी वो scales आ गया भारी चकत्ता बन गया इस तरह का different different manifestations होते हैं बात कर लेते हैं साथियों इसका एक symptom में एक इस्टिती और होती है इसको कहते है एनाफाइलेक्सिस यहां आपको जानकारी होनी चाहिए यहां एक बहुत life-threatening serious condition condition medical condition होती है जो कि allergies में होती है जैसे क्या होता है हम लोग आम तोर पर allergies को बहुत हलके में लेते हैं कि allergy है तो है लेकिन allergy के में अगर यहां condition condition आपके chronic condition developed हो गई तो यहां life-threatening होती है जिसमें आपके unconsciousness भी आ जाती है आप भी होश हो जाते हैं आपका BP भी लोग हो जाता है आपको pain बहुत बढ़ जाता है और आपको तकलीफे होती है और एक medical emergency के आप entitled होते हैं तो इस word को अगर आपके किसी भी चीज़ की allergy है तो आप इस word को वश ध्यान में रखें बात कर लेते हैं साथियों उसके कारणों की इसका कारण साथियों जैसा हमने बताया कि जब आपके कोई allergen आता है आपका body का जो immune system होता है वो उसको बहरी particle एक intruder के रू पूप में recognize करता है और आपका immune system IgE जो immunoglobin होते हैं वहाँ antibodies release करते हैं और यह antibody उस vicious infection को पहचानते हैं कभी यहाँ जल्दी पहचान लेते हैं कभी इनको पहचानने में वक्त लगता है कभी महीनों का कभी सालों का लेकिन यह पहचानते हैं जित्ता ज्यादा पहचानते हैं उतना जादा आपको इसका बुरा response आता है तो जब यह पहचान लेते हैं तो जब भी वो allergen आपके body आप उसके contact में आते हैं तो आपके यहाँ जो antibodies होते हैं यहाँ उसके हमला कर देते हैं और यहाँ ही आपके manifestation के रूप में विविन विविन जिस तरह का allergen उस तरह का manifestation उस रूप में आपके सामने आते हैं इसकी साथियों इसी लिए diagnosis के लिए डॉक्टर IgE का टेस्ट कराता है कभी आपको allergies रही होंगी तो डॉक्टर ने IgE टेस्ट चरूर कराया होगा या immunoglobin होते हैं जो कि blood में release होते हैं और यही प्रतिरोज़क छमता जो शरीर की है यही आपक आप को सही करने वाले चीज को कष्ट के रूप में आपके सरीर में दे देते हैं इसकी इल नाइफ थ्रेटिंग कंडिशन भी एनाफाइल एक्सिस की अलर्जी के साथ इन्वाल रहती है इसलिए कोई भी दवा भी ना किसल की किसल से पूछे ना लीजिएगा पता नहीं कि दवा का क्या मेनिफेस्टेशन हो और आपको क्या वहाँ नुकसान पहुचाएं पताते हैं साथियों आपको एलर्जी को ठीक करने की कुछ कारगर दवाएं अगर आपको इसकीन एलर्जी है तो इसकी नंबर एक दवा हुमियोपेथी में जो है वहाँ है सल्फर आप सल्फर बनियम तीन खुराग पचपच मिट के फासले पर वीकली ले लें आप देखेंग वहाँ जलन जो हो रही होगी वो खatum हो जाएगी सल्फर के पेस्यंट को आउं तOR के नहाना नहीं पसंद होता है मीठी चीज़ें उन्हें खाना वहाँ ज्यादा पसंद होता है और जसे काहते हैं चाजर ओड के लेटना जाधा पसंद करते हैं रात भर जाकते हैं दिन भर होते हैं यहां सारे सिंटम हैं और अगर आपको इसकी इलर्जी है तो होमियोपैथी में उसकी बहुत कारगर दवा सलफर है आज कि आप वन येंग की तीन फुराग पच्पच मिनट के फासले पर वीक ली लें और अपना इसकी इलर्जी में लाप राप करें दूसरी दवा ज शिकायत है तो आप एपिस मेलिफीशिया ले सकते हैं एक्जेमा में आपने सलफर ली थी और अगर आपको अर्टिकेरिया है तो उसके लिए कारगर दवा एपिस मेलिफीशिया और यूटिका यूरेंस है इन दोनों दवाओं को आप 30 पावर में दो दो बून दिन में नोटिफिकेशन पैनल में अपनी क्वेरी को लिख सकते हैं या फिर हमारे वाट्साइप नंबर 94-5786-360 पर अपनी क्वेरी को वाट्साइप कर सकते हैं हम कोशिश करेंगे आपको संतोष जनक जवाब दे पाएं उमीद करेंगे इन दवाओं से आपको एलर्जीज में फाय करेंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को अन्य लोगों को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेजित करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन क्लिक करके सबसे पहले निया वीडियो योही प्राप्ट करते रहिएगा आपका साथ यूंती देर हमारे सा साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत साथ होगा कर दोटन को Εझ मत्यूंत्या है बल्ष झाल लुट लुट लुट